जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम एक ऐसी बच्ची की कहानी पढ़ेंगे जो कि पतंग न होने पर दुखी है। वो आसमान में चारों तरफ पतंग देख रही है क्योंकि पतंग का सीज़न था, लेकिन उसके पास पैसा नहीं था, इसलिए वो पतंग नहीं खरीद पा रही थी। तभी उसने पतंग उड़ाने के लिए एक उपाय सोचा। क्या इस उपाय के द्वारा वो पतंग उड़ा पाएगी? क्या बिना पैसा खर्च किए उसे पतंग मिल पाएगी? क्या वो खुश हो पाएगी? चलिए इस कहानी में हम जल्दी से देख लेते हैं। बच्चों, इस कहानी का नाम है कियारास काइट और इसको लिखा है किसेंड्रे स्मिथ ने और इसके चित्र बनाए हैं लॉरा मैकनील ने और ये भी रूम टू रीड पर पब्लिश की गई है। Kite season is here. Big kites, small kites and even smaller kites line the sky. पतंगों का सीज़न आ चुका था। बड़ी छोटी सभी प्रकार की पतंगें आसमान में दिख रही थीं। Zoom goes the bamboo kite, Zee goes the flexi kite. Everyone is happy. सभी लोग बहुत खुश थे। But Kiara is not happy. This year Kiara has no money to buy a kite. लेकिन कियारा एक छोटी बच्ची है जो कि हैप्पी नहीं है, खुश नहीं है, क्योंकि उसके पास पतंग खरीदने के लिए पैसे नहीं हैं। I am still going to fly a kite, says Kiara. I will make one. मैं फिर भी पतंग उड़ाऊंगी, कियारा ने कहा, मैं एक पतंग बनाती हूँ। First Kiara tries to use a plastic bag but flies away. Wait, come back, yells Kiara. उसने एक प्लास्टिक बैग को पतंग बनाने की कोशिश की, लेकिन वो दूर उड़ गई। कियारा ने ज़ोर से चिल्लाया, रुको, वापस आओ। Then Kiara tries to use a table cloth but it is too heavy. उसके बाद उसने जो मेज पर बिछाने वाला कपड़ा होता है उसके लिए प्रयास किया, लेकिन वो बहुत भारी था। ओ नो, सेज कियारा। अरे नहीं, कियारा ने कहा। Next Kiara tries a cardboard box. She can't figure out how to make it into a kite. अगली बार उसने कार्डबोर्ड का बॉक्स लिया और उससे पतंग बनाने की कोशिश की, लेकिन उसको समझ में नहीं आ रहा था कि वो किस प्रकार इसको काइट का shape they. Not again, says Kiara. अब नहीं, कियारा ने कहा। Kiara is sad. Kiara दुखी हो गई। She sits under the cocoa tree. वो एक पेड़ के नीचे बैठ गई जो कि कोकोआ का था। But then an idea pops into Kiara's head. अचानक से तभी कियारा के मन में एक उपाय आया। She picks one leaf too. उसने एक पत्ती तोड़ी। Then Kiara's hurries home. वो जल्दी जल्दी घर पहुंची।
Now she waits for wind a little breeze comes इसके बाद वो हवा का इंतज़ार करने लगी और उसने देखा कि हल्की सी हवा चलने लगी है। अ बिगर ब्रीज उसके बाद तेज हवा चली and an even bigger breeze और उससे ज़्यादा तेज हवा आने लगी। Wow Kiara's kite flies into the sky उसकी पतंग यानी कि वो पत्तियाँ हवा में उड़ने लगी। Kiara's heart flies like just like her pretty cocoa riggy kite. Kiara का हार्ट यानी कि दिल भी उसी तरह उड़ने लगा जिस तरह कोकोआ की पत्तियों वाली पतंग उड़ रही थी। कियारा हैप्पी हो गई, खुश हो गई। You can see the Kiara she is happy now. इस तरह बच्चों, यदि हमारे पास संसाधन की कमी हो तो हमें दुखी नहीं होना चाहिए। हमें कुछ अपना प्रयास कर लेना चाहिए, कुछ अपने प्रयास से बनाकर उसका इस्तेमाल कर लेना चाहिए। इससे पैसे भी खर्च नहीं होते हैं और हमारा काम भी हो जाता है और हम दुखी भी नहीं होते। खुशियाँ हमें आसपास ही मिल जाती हैं, बस हमें ढूँढने की और करने की ज़रूरत है। फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।